Good morning everybody. Myself KOMAL SAHNI, Senior Lecturer CDDM, Government Women's Polytechnic College, AJMER. आज का मेरा टॉपिक है TYPES OF PANTS और TROUSERS। इसमें हम ये पढ़ेंगे कि PANTS और TROUSERS को हम किस आधार पर वर्गीकृत या क्लासिफाई कर सकते हैं। पैंट एक लोअर गारमेंट है जिसे हम बाइफर्केटेड गारमेंट भी बोलते हैं, जिसकी लंबाई from waist line to ankle होती है और ये लोअर लिम्स यानी बॉडी के लोअर लिम्स को ढकने के लिए प्रयोग किया जाता है या पहना जाता है। PANTS और TROUSER शब्द में कोई अंतर नहीं है। PANTS को TROUSERS भी कहा जा सकता है और TROUSERS को PANTS भी कहा जा सकता है। पैंट शब्द का अधिकतर प्रयोग अमेरिका में किया जाता है और TROUSERS का प्रयोग ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स के द्वारा किया जाता है, यानी कि यूके में किया जाता है। नाउ अब हम सबसे पहले क्लासिफिकेशंस को पढ़ेंगे। पहला क्लासिफिकेशन है अकॉर्डिंग टू कफ। कफ का मतलब होता है कि स्लीव बॉटम में एक मुड़ा हुआ हिस्सा होता है जिसे कफ कहा जाता है। तो जो TROUSERS होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, with cuff, mockup cuff and without cuff. With cuff का मतलब होता है बॉटम को एक्सटेंड किया जाता है और फिर उसे वापस से टर्न बैक किया जाता है, तो वो कहलाता है विथ कफ। मॉकअप कफ वह होता है जिसमें एक पीस लगाया जाता है फैब्रिक का और फिर उसे उसके ऊपर अप्लाई कर दिया जाता है, यानी कि पैंट के बॉटम पर, तो वो कहलाता है मॉकअप कफ। ये टर्न बैक नहीं होता है। और कुछ PANTS ऐसी होती हैं जिनमें कफ नहीं होता है, जो आज का लेटेस्ट ट्रेंड में प्रयोग किया जाता है। सेकंड क्लासिफिकेशन है अकॉर्डिंग टू बेल्ट वेस्ट। कुछ TROUSERS हैं जो विदाउट बेल्ट भी मार्केट में अवेलेबल होते हैं, यानी उनमें बेल्ट का प्रयोग नहीं किया जाता है। और अधिकतर सभी TROUSERS जो है उनमें बेल्ट होती हैं जिनके ऊपर बेल्ट लूप्स लगे होते हैं।
थर्ड है classification is according to the belt carriers. Belt carriers को बेल्ट लूप्स भी कहा जाता है। तो कई बार कुछ पैंट्स में बेल्ट लूप्स नहीं होते हैं, ऐसी अवस्था में बेल्ट का प्रयोग नहीं किया जाता है और ऐसे में पैंट को अपने स्थान पर रखने के लिए ब्रेसेस या गैलिसिस का प्रयोग किया जाता है। और कई बार अधिकतर जो बेल्ट्स होते हैं उनमें बेल्ट लूप्स होते हैं। बेल्ट कैरियर का कार्य होता है लेदर बेल्ट्स को होल्ड करना, जिससे हम परिधान को अपनी कमर पर अधिक टाइट करके पहन सकते हैं। फोर्थ क्लासिफिकेशन है अकॉर्डिंग टू प्लीट्स। हम TROUSERS को क्लासिफाई कर सकते हैं। कुछ TROUSERS में आगे के हिस्से में प्लीट्स होती हैं और कुछ PANTS में या TROUSERS में प्लीट्स नहीं होती हैं। जिनमें प्लीट्स होती हैं वो एब्डोमेन पर लूज होता है और जिनमें प्लीट्स नहीं होती हैं वो एब्डोमेन पर फिटेड होता है। नाउ फिफ्थ क्लासिफिकेशन है जिसे हम क्लासिफाइड अकॉर्डिंग टू फिट किया है हमने। ये तीन प्रकार की होती हैं PANTS, fitted, semi fitted and loose और बैगी। फिटेड का अर्थ है जो कि ऊपर से लेके नीचे तक फिटेड होती हैं। इसे टेपर्ड TROUSERS भी कहा जाता है या PANTS कहा जाता है। सेमी फिटेड जो होती हैं वो हिप्स वाले पोर्शन पे हल्की सी लूज होती है, कमर पे फिटेड होती है और नीचे तक आते आते वो स्ट्रेट हो जाती हैं, इसीलिए ये स्ट्रेट PANTS भी इन्हें कहा जाता है। लूज और बैगी जो होती हैं वो ऊपर से लेके नीचे तक बहुत ही अधिक लूज होती हैं और जिनका लुक होता है वो बैग के समान प्रतीत होता है। सिक्स क्लासिफिकेशन है according to the crease line. कुछ PANTS में क्रीज लाइंस होती हैं, ये फॉर्मल टाइप की TROUSERS होते हैं और कुछ में क्रीज लाइंस नहीं होती हैं तो उन्हें कहते हैं विदाउट क्रीज लाइन। सेवेंथ है क्लासिफिकेशन है which is according to the inseam pocket. पहला है इनसीम स्ट्रेट पॉकेट और दूसरा है इनसीम क्रॉस या फिर स्लांट पॉकेट। दोनों साइड पॉकेट्स जो होती हैं जो सीम में लगाई जाती हैं, एक होती है स्ट्रेट पॉकेट जो बहुत ही कम विजिबल होती हैं और इनसीम क्रॉस और स्लांट पॉकेट्स जो होती हैं वो तिरछी लगी हुई होती हैं।
एट्थ क्लासिफिकेशन में हम देख सकते हैं according to crotch depth of pants. Crotch depth क्या होता है? जो कि एक नीचे वाला पोर्शन होता है जहाँ से क्रॉच पॉइंट से दोनों लेग्स अलग अलग हो जाती हैं, यानी बाइफर्केट करती है गारमेंट को। तो जो क्रॉच डेप्थ होती है पैंट्स में, उसके आधार पर भी TROUSERS को क्लासिफाई किया जा सकता है। कई बार क्रॉच डेप्थ बहुत ही हाई होती है, यानी अधिक होती है, और कभी-कभी वो कम भी होती है। तो एक तो होती है, सबसे होती है up to the waist line. ये पहले बहुत अधिक प्रयोग भी किया जाता था, आजकल वेस्ट लाइन तक क्रॉच डेप्थ नहीं होती है। तो up to the waist line and below the waist line. Below waist line में, में भी बहुत सारी कैटेगरीज को इंक्लूड किया जाता है। नाइन्थ है PANTS को हम classify according to the measured length से भी करते हैं। ठीक है, तो हम मेजर्ड लेंथ का मतलब है कि उनकी लंबाई में अंतर आता है। तो सबसे ज़्यादा अंतर आता है वहाँ पे कि हमारी जो क्रॉच है, यानी जो पहनने की जो स्थिति है वो कहाँ पर है। पहला है from waist length to ankle measure किया जाता है, जो कि सबसे ट्रेडिशनल मेथड है। दूसरा है from below waist length line to ankle, और थर्ड है from hip bone to ankle. आजकल सबसे अधिक प्रचलन है, जैसे हम जीन्स में भी देख सकते हैं और कुछ PANTS को भी हम देख सकते हैं, जो कि हिप बोन से पहनी जाती है और जिनका जो क्रॉच डेप्थ होता है वो बहुत ही कम होता है। और वेस्ट लाइन से एंकल का जो होता है उसका क्रॉच डेप्थ जो होता है वो बहुत ही अधिक होता है। टेंथ क्लासिफिकेशन हमने लिया है अकॉर्डिंग टू कन्वेंशंस। कन्वेंशंस का मतलब है हमारे एटिकेट्स और हमें उसको कहाँ पे पहनना है। पहला आता है फॉर्मल, फॉर्मल TROUSERS, दूसरा आता है semi formal trousers and third is a casual trousers. तो formals are more formal with crease line and a pleat और विदाउट प्लीट्स भी हो सकती हैं, और ये टेपर्ड फॉर्मल्स में भी आ सकता है और स्ट्रेट फॉर्मल्स भी हो सकता है depending upon the fashion. Semi formals जो होते हैं, जो कि जैसे कि हम ऑफिस यूज़ में जब हम पहनते हैं तो हम उसे या बिजनेस वेयर में सेमी फॉर्मल PANTS का प्रयोग करते हैं। और कैजुअल्स में विदाउट प्लीट भी हो सकता है और विदाउट क्रीज लाइन भी हो सकता है। उस कैटेगरी में कैजुअल TROUSERS को सम्मिलित किया गया है।
Now the eleventh classification is according to pants bottom. कई बार हम देखते हैं कि जो पैंट के बॉटम होते हैं, कई बार हम देखते हैं कि पैंट्स के बॉटम के अनुसार भी हम पैंट्स को क्लासिफाई करते हैं, जिसमें कि बॉटम्स जो हैं स्ट्रेट भी होते हैं, तो उसे उन्हें हम कहते हैं स्ट्रेट बॉटम TROUSERS. कुछ होते हैं नैरो, ये टेपर्ड TROUSERS में नैरो बॉटम्स होते हैं जो कि एंकल पे बहुत ज़्यादा कन्फाइंड होते हैं, मतलब उनमें जो ईज़ होता है वो बहुत ही कम होता है, ठीक है। और थर्ड होता है जिसे हम बेल बॉटम्स या हम फ्लेयर बॉटम्स भी कह सकते हैं। अगर अधिक फ्लेयर होता है तो वो बेल में आ जाता है, कम होता है तो उसे हम फ्लेयर बॉटम भी कह सकते हैं। तो आज मैंने आपको ये विभिन्न प्रकार के पैंट्स के क्लासिफिकेशन के बारे में बताया है। अगली बार हम कंस्ट्रक्शन डिटेल्स के बारे में पढ़ेंगे। Thank you.